आज की वीडियो में जानेंगे grass weed sterilizer के बारे में देखेंगे कैसे दिखता है, इसके use क्या-क्या होते हैं, कैसे इसको operate किया जाता है, क्या-क्या instruments आप इससे sterilize कर सकते हैं, यह सारी बाते आज इस वीडियो में करेंगे, इसके पहले autoplave के उपर वीडियो बनाया हुआ है, इस्टरलाइशन सीरीज में autoplave के उपर, वो वीडियो आप description में जाकर लिंक से देख सकते हैं, या फिर वीडियो के उपर एक आई बटन आएगा, उस पर भी click करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, Hello friends, मैं हूँ Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry, तो चलिए समस्ते हैं, यह हमारा glass bead istrlalizer, जैसा यह दिखता है, इसको आप पहले देख लीजे, चारो तरफ से, एक box के जैसा यह है, Modified box बोल सकते हैं, इसके सामने आप पहले देखिए, सबसे basic glass bead istrlalizer यह है, इससे updated form के भी आते हैं, जिसमें आपको display मिल जाता है, उसमें heating बगेरा आपको देख जाएंगी, timing उसमें आप देख सकते हैं, यह सबसे basic glass bead istrlalizer है, इसमें सामने आपको एक on-off button मिलेगा, यहा जब यह ready हो जाएगा, जब installation के लिए हमारा glass bead istrlalizer ready हो जाएगा, तो यह green indicate करेगा, तब हम instrument को इसमें place कर सकते हैं, इसके पीछे यहाँ पर एक fuse दिया हुआ है, in case यह बंद हो जाता है, तो fuse आप इसको खोल के change कर सकते हैं, यहाँ पर एक holder दिया हुआ है, यह lid है हमारा, जो glass bead है, एक bottle में दिया हुआ है, इस glass bead को हमें यहाँ पर fill करना होता है, मैं fill कर देता हूँ, इसको आपको यहाँ पैसे fill कर लेना है, इसके बाद हम switch on कर देंगे, तो जब तक यह ready होगा, अब इसको हम on कर देते हैं, आप अभी देख रहे हैं, तो अभी आप देखें, यहाँ पर red light दिखा रहा है, और यहाँ के उपर जो लिखा हुआ है heating, तो यह heating process में है, जब यह installation के लिए ready हो जाएगा, तो यह indicate कर देगा, green signal जो है, वो on हो जाएगा, तब तक हम बात कर लेते हैं कि किन किन instrument को आप इस इस्ट्रॉलाइशन करता है, ग्लाजबी इस्ट्रॉलाइजर जो है, वो dry heat process पर काम करता है, बैसिकली जो instrument हम इस्ट्रॉलाइज करते हैं, वो endodontic instruments होते हैं, जो हमारी k-files हैं, h-files हैं, protepers, remers, जो भी endodontic instrument है, बहुत अच्छे से आप इसमें इस्ट्रॉलाइज कर सक रखते हैं, जैसे यहाँ पर कुछ instruments मैंने रख्या हुए हैं, अभी हम देखेंगे जब यह ready हो जाएगा, और कुछ files यहाँ पर रख्यों है, कैसे stylize करना है आपको अभी हम बताएंगे, तो देखें, इसमें green indicate कर दिया है, मतलब यह हमारे stylization के लिए तयार है, ready है, यहाँ instrument मैंने कुछ रखे हो है, आपको करना क्या है, जो इनके working end है, इसमें हम डाल देंगे, और जो हमारी files है, इसमें आप place कर दीजे, और एक sequence है आप डालें, और इसको कितने time आपको रखना है, 10 से 15 seconds, 10 से 15 seconds आपको इसमें रखना है, ज्यादा नहीं, अगर ज्यादा files आप कर रहे हैं, तो एक row में आप इसको डालें, तो जब तक पीछे की row में आप जाएंगे, तो आगे की file आपके sterilize हो चुकी होगी, तो इनको फिर हम वापस निकाल लेंगे, तो यह 10 से 15 seconds की process आपको करनी है, chair side installation के लिए बहुत अच्छा होता है, आप इसको chair side में रखके कर सकते हैं, ध्यान आपको यह रखना है कि आप हमारी जो फाइल से जो भी instruments आप यूज कर रहे हैं, उनको धोने के बाद अच्छे से dry कर लें, कोई पानी उसमें ना हो, उसके बाद ही आप इसमें यूज करें, उसके बाद जो और दूसरे instruments हमारे होते हैं, उनके working end को आप इसमें कर सकते हैं, इनके जो working end है, इनको आप इसमें place कर दीजे, scissor है, या जो भी आप करना चाहते हैं, tweezer भी मैं इसमें डालता हूँ, chair side sterilization के लिए बहुत अच्छा होता है, ऐसा आप डालके 10-15 सेकेंड रखेंगे, तो यह sterilize हो जाएंगे, इसके बाद आपको निकाल लेना ह और जिस end को आप डाल रहे हैं, वही sterilize होगा, जो working end है, आपको वर्क करना है, वही sterilize होगा, बाकी जो हमारा handle है, यह sterilize नहीं होगा, जब इसकी heating कम हो जाएगी, तो बापस से यह heating process में आ जाएगा, उस समय आप रुख सकते हैं, तो जब यह बापस से ready हो जाए, इस्टला अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो, आपके लिए helpful रहा हो, तो इस वीडियो को like कर दे, share कर दे अपने friends के साथ, और comment section में बताएं किन topics में आप और अधिक वीडियो देखना चाहते हैं, जाने से पहले subscribe करना ना भूले हैं, thank you friends